हेलो दोस्तों दोस्तों मेरा नाम है राहुल और आज की इस video में अपन डिस्कस करेंगे Math की स्ट्रेटजी, ताकि आप में से कई बंदे जो अपने मन में जो fear क्रिएट कर रखा है ना Math का, तो उनका fear आराम से दूर हो सके। सो गाइस video को लास्ट तक जरूर देखना। गाइस इससे आपको mock test में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। सो गाइस शुरू करते हैं।
गाइस अपन math section में इंपॉर्टेंट पॉइंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जो आपकी Math के स्कोर को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करेंगे। ठीक है गाइज। तो गाइज सबसे पहला पॉइंट है कि है ना, अपने सिलेबस को, Math के सिलेबस को जानना। यानी अगर आप बैंकिंग, रेलवे या एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो यार इनमें math section लगभग लगभग सेम होता है। बैंकिंग में हालांकि अर्थमेटिक आती है, तो यार आपको सबसे पहले सिलेबस जानना है और उस सिलेबस को दो या तीन बार कंप्लीट कर लेना है। अब कंप्लीट करने से मेरा अर्थ है, जैसे आपका परसेंटेज चैप्टर है तो परसेंटेज चैप्टर को आपको बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके अच्छे वे में पढ़ना है और उसके अच्छे अच्छे क्वेश्चन निकालने हैं, क्योंकि आपको पता है परसेंटेज चैप्टर आपके अर्थमेटिक का बेस है। अगर आपको आपने अगर आपने परसेंटेज चैप्टर को अच्छे से पढ़ा है तो आपका प्रॉफिट एंड लॉस हुआ, सी I S I हुआ, उसमें आपको कम प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। इसी प्रकार अगर एडवांस Math में आए तो एडवांस Math में आपको मेंसुरेशन, ट्रिग्नोमेट्री और ये सब ये सारे चैप्टर को काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ना है। ठीक है गाइज। अब अगर आपने अपने सिलेबस को दो या तीन बार प्रैक्टिस कर ली, दो या तीन बार कर कंप्लीट कर लिया है, तो यार आपको प्रैक्टिस और कैलकुलेशन करनी है। यानी प्रैक्टिस और कैलकुलेशन से मेरा अर्थ है कि है ना, आपको प्रीवियस ईयर के सारे पेपर सोल्व कर डालने हैं और कैलकुलेशन आपको रोज़ पाँच या दस मिनट रोज डेली कैलकुलेशन पे प्रैक्टिस करनी है। अब यार कई बंदे क्या करते हैं कि है ना, राकेश यादव सर की जो पिचहत्तर सौ प्लस वाली बुक है या फिर किरण पब्लिकेशन वाली जो दस हज़ार क्वेश्चनों वाली बुक है वो यार निकाल डालते हैं। यार गाइज़ उसमें आपकी एनर्जी और टाइम दोनों वेस्ट होगा, क्योंकि उस बुक को निकालने में मेरे हिसाब से कम से कम आपको सात या आठ महीने चाहिए। अब यार सात या आठ महीने में आप अपना सिलेबस दो या दो से तीन से भी ज़्यादा बार कंप्लीट कर सकते हो। तो यार आप, और उस बुक में क्या है, उन बुकों में क्या दे रखा है कि एक क्वेश्चन को बार बार रिपीटेशन से दे रखा है, पंद्रह सोलह बार क्वेश्चन को दे रखा है, तो यार कोई मतलब नहीं होता उस बुक को करने का। तो मेरी मानो तो यार आप उन बुक को अवॉइड करना, ठीक है। अब गाइज आपको फोकस करना है अपनी एक्यूरेसी पे और टाइम मैनेजमेंट पे। अब आप यार सबसे पहले अपनी एक्यूरेसी पे फोकस करना, क्योंकि एक्यूरेसी यार बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक बार आपने अपनी एक्यूरेसी पे फोकस कर लिया तो टाइम मैनेजमेंट पे तो आप धीरे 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 मॉक दे मॉक मॉक कर करके मॉक कर करके आराम से फोकस कर सकते हो, ठीक है। तो आप यार एक्यूरेसी पे पहले फोकस डालना, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वैसे तो टाइम मैनेजमेंट भी इंपॉर्टेंट है। टाइम मैनेजमेंट यार आप आजकल देखते हो काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी कम टाइम मिलता है यार एग्ज़ाम में, तो आपको टाइम मैनेजमेंट पे तो फोकस करना ही करना है, लेकिन यार एक्यूरेसी बिना कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो एक्यूरेसी पे पहले, फिर टाइम मैनेजमेंट पे फोकस करना है, वो सब यार आपको आपको मॉक देने से ही आएगा, ठीक है। अब आपको क्या, आप, अब आपको क्या करना है, कंप्लीट, अब आपने अगर आपने प्रीवियस ईयर डाल लिए, थोड़े बहुत मॉक कर लिए, तो आपको नए नए मॉक ऐसे ढूंढने हैं जहाँ पे आपको नए क्वेश्चन मिले। आप यार ये ऐसे नए नए क्वेश्चंस दिन में तीन या चार प्रैक्टिस करोगे, या फिर एक वीक में अगर आपने ऐसे दो या तीन ऐसे मॉक दिए हैं जिनके सारे क्वेश्चन नए हैं, तो यार सुफिशिएंट है, आपकी सौ परसेंट तैयारी है। अगर आपने ये चारों पॉइंट्स को फॉलो किया है तो। ठीक है गाइज़, अब यार मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या नहीं करना है, ठीक है। अब यार कई बंदे क्या हैं कि केवल और केवल शॉर्ट ट्रिक के पीछे ही भागते हैं, तो आपको यार ऐसा कुछ नहीं करना है। आपको बेसिक से भी पढ़ना है, ऑप्शन मेथड भी आना चाहिए आपको और शॉर्ट ट्रिक भी आना चाहिए। शॉर्ट ट्रिक बिना भी आपका काम हो सकता है, लेकिन यार अगर आपने बेसिक मेथड नहीं पढ़ा तो यार आपका काम शायद तर मुश्किल हो जाएगा Math section में। तो गाइज़ आपको बेसिक मेथड तो पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। अब गाइज़ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कभी भी इग्नोर नहीं करने हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको पता चलेगा कि मैथ, Math section में कौन सी टाइप, कौन से क्वेश्चंस की टाइप आ रही है, कौन से क्वेश्चंस की टाइप नहीं आ रही है, जिससे आप यार आसानी से अपने आप को कॉन्फिडेंस, अपने आप में कॉन्फिडेंस बूस्ट कर सकते हैं। अब गाइज़ आपको ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हो रहा है, अगर आप ओवर कॉन्फिडेंस हो गए तो यार आप आसानी से अपना स्कोर डाउन ला सकते हैं, ठीक है इस तो आपको ओवर कॉन्फिडेंस तो होना ही नहीं है। अब गाइज़ फोर्थ पॉइंट है कि आपको है ना किसी भी एक टीचर के पीछे नहीं भागना है कि यार ये टीचर तो बहुत अच्छा पढ़ा रहा है। अब बहुत अच्छे तो यार मेरी मानो तो यूट्यूब पे बहुत अच्छे काफ़ी टीचर पढ़ा रहे हैं, मैंने इस पे video भी बनाई है कि आपको पूरा मैथ कहाँ से कैसे पढ़ना है, आप वो आई बटन पे क्लिक करके देख लेना। तो गाइज़ आपको अलग अलग टीचर के पास पढ़ो तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यार एक टीचर्स मेरी, मेरे हिसाब से सारा कोर्स नहीं करा सकता और सभी टीचरों के पढ़ाने का अलग अलग तरीका है। किसी कोई जैसे मैथ को पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप सबसे पहले पढ़ो परसेंटेज, उसके बाद आप, आप पढ़ो सी I S I, और उसके बाद आप पढ़ो प्रॉफिट एंड लॉस और रेशियो एंड प्रोपोर्शन भी आप परसेंटेज के साथ में पढ़ो तो ज़्यादा बेटर है। तो गाइज़ कई टीचर पहले प्रॉफिट एंड लॉस से स्टार्ट करते हैं, कई परसेंटेज से स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ अलग अलग टीचर का अलग अलग है, तो यार आपको एक टीचर के ऊपर पूरी तरह डिपेंडेंट नहीं होना है, आपको अलग अलग टीचर से अलग अलग पढ़ना है, क्योंकि आपको यार आपके एग्ज़ाम से मतलब है, आपको एग्ज़ाम में एग्ज़ाम निकाल कर जॉब लेनी है, ठीक है गाइज़, थैंक यू।